जिसमानों यहां पर ग्रैविटी है तो आगर आपको ग्रैविटी में कोई भी अब्जेट को थो करेंगे एक दम सीधे उपर तो वो सीधे उपर जाएगा रुकेगा और लॉट आएगा यानि उसका पाथ होगा वो स्ट्रेट डाइन होगा सभी है यह अगर आपको रिलीज करते हैं सीधे नीचे जाएगा वो इस ट्रेल लाइन होगा लेकिन अगर ऐसे शोपर में या इसे या इसे किसी आइगेल पर तो वो उसका पाथ जो है प्रोजेक्ट आइल जो है पहरा वोलिक होता है तही है ओके इतनी बार ठीट है ना बोलो भाई आज लेकिन हमको पाढ़ना यह है कि अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है कौन से फील्ड है कौन से फील्ड है इलेक्ट्रिक फील्ड तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में इस इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हमनों किसी आप्जेट को थ्रो करें तो इसका पाथ क्या होगा अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी आप्जेट को थ्रो करें तो उसका पाथ क्या होगा इसटारव और लगीम बैट केवन फोर्स की कौनसे कि कौनसे फोर्स ही बाठ हो रही है कौन से फोर्स के बाठ हो रही है हाँ में अफो आपको असरुपो इस वापता ही एक प्रेंट पर होस्तिक Works है और एक प्रेट पर निगेटिव चार्ज था तो मुझे बताओ विए प्लस से मानस की और है ना है कि नहीं भाई अगर यहां टेश्च चार्ज अठोगे तो इस चार्ज के फोर्ट किदर लगेगा प्लस वाली प्लेट इसको रिपेट करेगी इसके फोर्स दीचे लगेगा न तो जिदर फोर्स लगएगा आज इस चार्ज को रखकर छोड़ दें इसे फोर्स देगा यह सीजे नीचे चला आएगा मतलद इसका पात स्ट्रेट लाई होगा बोलो सही है चार्ज को अपने यहां रखकर छोड़ा इसने पोर्स लगा नीचे तो यह नीचे चला आएगा इसका पास कैसा हुआ इसका पास कैसा हुआ इस टेट लाइन अब माल दिजे कि आपने इसको जीरो विलाउस्टी से नहीं रखा आपने इसको इधर फ्रो कर दamıधा बिए को इस फर्म आपने स्हीं के से फेरि भोगर दिया लेकिन अरắn भाइल नहीं समिझे इंगा है और लिशक्ते इंद मे नहीं बुड़ो कि अरे मेरी वास समंझ में आई तुमने इसको विलाश्टी भी से घ्रो किया ōको श्रूच नीचे लग रहा है बताओ कैसे से लगाइए तो फोर्ट जो नीचे लगा है उसके पीचे आना चाहेगा विलाश्टी जो आगे है उस फिल में जा जाएगा ब्रिद से हैं तो इसका सिंपलाथ कि जाएक कि एलेक्ट्रिक फीड में जैसे कोई पूछे भाई ची बताओ एलेक्ट्रिक फीड में किसी पाड़की का पास क्या होता है कोई लेक्टी फीड है वहाँ कोई पार्ट फीड है उसका पास क्या होगा तो उसका क्या एंसर दोगे इस्ट्रेट लाइन या पैराबोला इसका एंसर है दोनो दोनो एंसर होगा इस्ट्रेट लाइन भी इसका एंसर होगा और पैराबोला भी इसका एंसर होगा अगर पार्ट किल को रख तो आपने रिवीश किया है, तो ए इस्टिर्ट टाइम होगा, अगर आपने तो पैरा बोला होगा, लिकिन सरख यह है, कि ठो करने वाली वेलाज़ी की डैयरिक्सान है, वो पोर्स की डैयरिक्सान होना होनी चाहिए, अगर नीचे इन्थ्रो कर दो तो तेको आप एक सिंपल सी बात कर रहा है यहां पर ज़ादेला यहां पर गी ओर्सक्री ओर किसी से एक स्थार्च और आप एまで प्लस क्यु चार्ज को प्लस Q चार्ज को V विलाउस्टी से इरद द्रो गड़ते तो हमारा हमको यह पता करना है कि यह कौन से पाथ पर चलेगा क्या पता करना है X जायरिक्सन में कितना चलेगा और Y डायरिक्सन में कितना चलेगा यह दो चीज हमको पता करनी है क्या क्या पता करना है कि अगर हमने इसको बी विलॉच्टी से राइट साइट दिका एक्स के लाउंग प्लस एक्स के लाउंग और एलेक्ट्रिक फीड्ड नीचे की ओर है माइनस वाई के लाउंग तो इसका जो पाथ होगा इस पाथ में डिश्टेंस हैनेगा एक्स क्वाडिनेट कितना होगा वाई क्वाडिनेट कितना होगा और दोनों में क्या रिलेशन होगा उनों बग समय में आ रहे हैं मतलब किसी पाथ किल को अगर थो करें इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रिक फील्ड में पर्पिंडिकुलर तो उसका पाथ क्या होगा उस पास, पात पात की लिए है across, पाथ जो है उसका उसका पयरा पात होगा लेकिन हमको कि पैरा प्रस कोला की के मी हाहाई ना है तो प्हैरा पात होगा हो म anten Europरर्ण का पात हो तो कि आप बोलो ये बाद clear हमको y और x क्वाइट में रिलेशन चाहिए भाई हमको y और x क्वाइट में रिलेशन चाहिए कि y क्वाइट कैसा होगा x क्वाइट कैसा होगा बोलो ठीक है तो चलो इसको पता करते हैं ध्यान को सुनो मां लेते हैं कि t टाइट के बाद यहां पर है मां लेते हैं कि t टाइट के बाद पाद प्वाइट के गवाइट है x कामा y क्या गवाइट है x कामा y टाइट के बाद टी टाइट में x क्वाइट यह होगा इधर तो यह दूरी इसकी x हो गई यहां से हां कर तो मताओ यह वाली हकली होंगी वाइस हो भी तो वाई के लिए sekarang पैस दीशा है तोस्तिकर फोर्स का कोई भी जी रखता है इसका पुर्स का पॉर्स का पॉर्स के वल भाई ने आएगा वाई पे फोर्स कितना आएगा क्यूं ही और पहले सब्सक्राइब करता है तो एक सब्सक्राइब के लिए एक डिस्प्लिस्मेंट एक बराबर विलास्टी इंटु टाइम टी बस यह विस्टर लगे कि दूरी बराबर चाल गूरें समय या एक सब्सक्राइब समय घ्युक्त हुएक कि एक सब्सक्राइब 3 इक क। सब्सक्राइब के मां सब्सक्राइब लाएब को नियुकतम जो है क्योंकि पूरी वेलास्टी जो है एक्स के लाव में य के लाव कोई भी वेलास्टी नहीं है तो वेलास्टी का वाई अपॉनेंट जीरो है तो भी वाई जीरो हो गया प्लस हाफ ए एक बेसर में जाएका फोल्स अपान मास इंटो T स्क्राइड और फोल्स होता है QE तो यह हो गया हाफ QE बाई M इंटो T स्क्राइड ती की वाई तैना है राई T की value है तो S upon V यानि S upon V का square यानि velocity था Q by M into E into S square upon V square यह Y और S में equation आई और देख लो Y की power 1 है X ती power 2 है तो यह पैरा बोला है अब बोलो जो बात कह रहा हूँ फिर से समझा दू हाँ सर सुरू से वर्णी करके आवाज नहीं आ रहे है ठीक फिर से सुरू फिर से सुरू यहां पर एक plus Q charge है जिसको तुमने V velocity दी है X के राउग और electric field Y के राउग है नीचे E तो plus Q charge पर velocity कुछ भी हो उससे कोई वक्त नहीं होता positive charge के force रखता है field की direction में QE तो मैंने इधर force बना दिया है QE और अधर force आया QE तो acceleration होगा force यादि QE upon mark यादि force upon mark यह acceleration होगा आप से अपर बराबर MA से तो A बराबर F by M F के रहाए QE निखा है तो यह Y direction में acceleration आ गया velocity के वन X के राउंग है तो velocity X के राउंग है acceleration इधर 0 है और acceleration Y के राउंग है इधर velocity 0 है तो जब आपनों S के राइसर में लगाएंगे तो के वन S बड़ाबर U T के है तो हाफ रेटी स्काइब होगा नहीं है S है displacement X जो की इस पॉइंट इधर इधर S velocity V into T हाफ रेटी स्काइब 0 है क्यों S बड़ाबर V into T X के राउंग है अब यह Y direction में लगा रहा है इसको S में लगा है S की रिगा Y velocity 0 0 into T करेंगे यह टर्म 0 होगया हाफ A की रिगा Q यानि Mark A की रिगा force upon Mark और T स्काइब और इस force की रिगा मैंने QE रिखा है और इस T की रिखा यहां से fall करके X upon V रिखा है यह लिगा X upon V के स्काइब तो जो Y की value आई उसका expression जो आ रहा है S के स्काइब आ रहा है तो Y की power 1 और X की power 2 यह भहचान है तो इस पहरा बोला में देख लो QY M आ रहा है न Y की जो value आ रही है उसमे QY M आ रहा है न उन्हों Q क्या है charge M क्या है mass Q क्या है charge M क्या है mass तो उसी का Y जाना होगा जिसका QY M जाना होगा जैसे आपके examen को इस सरा आ जाए कि यहां से proton को खेका गया इलेक्रान को खेका गया किसका Y क्यादा होगा किसका यह से जाना होगा तो आपका answer होगा जिसका charge part one mass जाना हो तो proton और electron दोनों पर क्योंकि value बराबर होती है मास जो है proton का कम होता है तो electron का mass क्यों होता है कम से डिवाइड होगा जादा आएगा तो जो shifting है वो electron की जादा होगी बात समझ में आई क्या बात समझ में आई the shifting of electron will be more because it has large value of Qym because its mass is less than mass of proton वह यह proton का mass कम होता है कि जादा होता है electron से proton हरी होता है तो जो भारी होका उसका mass जादा होका उसका white water कम आएगा अरे मेरी बात समझ में आ रही है हाँ तो ये इस पे question दिये हुए है आपकी book में देखो ऐसे question दिये हुए है मैं डायरा बना दे रहा हूँ मुझसे सवाल कुछे से इसलिए इसको बन बताया यहां देखो तो मैं मुझसे सवाल कुछे से मैं सवाल ना बता के पूरा concept की बता दिया यहां देखो यहां पर ऐसे plus बना हुआ है यहां plate पर minus बना हुआ है इस पूरी बात के स्वितना प्रॉत्तब है कि plus दे minus की और नीचे दे फील है ती उसके बाद यहां पर ती चार्ज पार्ट की ठेके गए एक IC चला गया एक IC चला गया एक IC चला गया तो जो minus की और जुप गया उसके उपर plus चार्ज है बोलो सही बात और जो plus की और जुप गया उसके उपर minus चार्ज है बोलो सही बात और जो ज्यादा डेविए जासे यह ज्यादा डेविए इसका QYM ज्यादा होगा इसका QYM ज्यादा होगा इसका QYM कम होगा बुल बाउस थो हमें आई है इसकी कोई equation नहीं है मिला इसके ला हुआ इसको बोलते हैं specific charge mass से divide करते होगे charge को QYM को specific charge भी बोलते हैं एक term है specific charge specific charge अच्छा ऐसा concept नहीं है NCRT मेरा NCRT district based सवालबाद ऐसे धीया होगा बीजीज में कहीं जानते होगा इसको आपको मैंने पुरा expression नहीं बता दिया आप तो बीवादी खतम होगा कोई समा कहीं से भी लगाओ आप तो कहीं से भी लगाओ सब आएगा हाँ ठीक अब आते हैं आज से topic पर electric dipole पर ताफिक का नाम क्या है ताफिक का नाम है electric dipole